नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं अजय ब्रह्मात्मज। आज मैं शमशेरा के बारे में आपसे जानना चाहता हूं कि आपको कैसी उम्मीद है इस फिल्म से। जहां तक मेरी बात है, मुझे लगता है कि यह फिल्म ज़रूर दर्शकों को पसंद आएगी। बड़े स्केल पर बनाई गई यह फिल्म पीरियड फिल्म कही जा रही है। 1800 ईस्वी के आसपास कजा नाम के काल्पनिक इलाके में फिल्म की कहानी घटती है, जहां पे शुद्ध सिंह और शमशेरा हैं, दोनों आमने सामने हैं। शुद्ध सिंह ब्रिटिश सरकार का नुमाइंदा है और शमशेरा वहाँ के ट्राइबल का नेता है और उन्हें लीड करता है। वह अपनी स्वतंत्रता के लिए, वह अपनी प्रतिष्ठा के लिए, वह अपने समूह की एकता के लिए प्रतिबद्ध है और उसी की लड़ाई लड़ता है। इसमें रणबीर कपूर ने बाप बेटे दोनों की भूमिका निभाई है, तो यह भी देखना रोचक होगा पहली बार डबल रोल में वे कैसा अभिनय करते हैं। साथ ही इस फिल्म के अंदर वाणी कपूर हैं, संजय दत्त हैं, आशुतोष राणा हैं, सौरभ शुक्ला हैं, रोनित राय हैं और ढेर सारे कलाकार हैं, जिसमें कुछ ब्रिटिश आर्टिस्ट भी रखे गए हैं, चूँकि यह कहानी उसी समय की है। रणबीर कपूर की इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार है, इसलिए कि रणबीर कपूर की पिछली फिल्म चार साल पहले आई थी संजू। संजू के बाद से उनकी कोई फिल्म नहीं आई है। हालांकि इस बीच में पेंडेमिक की वजह से सारा काम ठप रहा, इसलिए उनकी भी फिल्में रिलीज से अटक गई थी। आपको बता दूं कि इस फिल्म की शूटिंग 2018 में आरंभ हो गई थी और देश विदेश में इसकी शूटिंग की गई है और लद्दाख के कुछ ऐसे इलाकों में इस फिल्म की शूटिंग की गई है जहां कैमरा यूनिट पहली बार पहुंचा था, जहां उन्हें एक साथ रेत, नदी, पहाड़, बर्फ सब कुछ मिला और नीला आसमान तो है ही। इस फिल्म के डिटेल्स जाकर आईएमडीबी पर देखें तो आप पाएंगे कि इसके पांच लेखक हैं, जिसमें करण मल्होत्रा स्वयं हैं, इसके अलावा एकता पाठक मल्होत्रा हैं, फिर खिला बिष्ट हैं, नीलेश मिश्रा हैं और पीयूष मिश्रा हैं। इसमें कुछ ने स्क्रिप्ट लिखी है, कुछ ने डायलॉग लिखे हैं और कहानी नीलेश मिश्रा और खिला बिष्ट की है। इसके अलावा इस फिल्म में बहुत इंपॉर्टेंट पहलू है इसका, वह है इसका वीएफएक्स। वीएफएक्स के लिस्ट जाकर देखें तो वहाँ इकतालीस व्यक्तियों की जानकारी मिलेगी। ये अलग अलग समूह हो सकते हैं, अलग अलग संस्थाएं हो सकती हैं, अलग अलग स्टूडियो हो सकते हैं जहाँ के लोगों ने यह सारा काम संपन्न किया होगा। इसके अलावा स्टंट के लिए तेईस व्यक्तियों को जोड़ा गया है, जिसमें भी देश विदेश के कई सारे स्टंट मास्टर हैं और स्टंट एक्सपर्ट हैं। तो इसलिए यह फिल्म एक एपिक फील तो दे रही है और मुझे लगता है कि पर्दे पर भी यह एक अलग इफेक्ट डालेगी, क्योंकि इसे आईमैक्स में देखना ज़्यादा रोचक होगा। अब देश में इतने आईमैक्स थिएटर हैं नहीं, तो आपको दूसरे ऐसे थिएटर से काम चलाना पड़ेगा जहां सामान्य फिल्मों की स्क्रीनिंग होती है। फिल्म 22 जुलाई को रिलीज़ हो रही है और हम सभी को इंतज़ार है, क्योंकि इस हफ्ते और कोई दूसरी बड़ी फिल्म नहीं आ रही है। तो देखें रणबीर कपूर और वाणी कपूर की जोड़ी पर्दे पर कैसे दिखाई पड़ती है। उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है रणबीर कपूर और संजय दत्त की टक्कर, क्योंकि दोनों आमने सामने होंगे। तो मुकाबला बेहतरीन होगा, मुकाबला रोचक होगा और मुकाबला ज़रूर कुछ हैरत अंगेज दृश्य भी ले आएगा। तो करण मल्होत्रा को बधाई और शुभकामनाएं अभी से फिल्म के लिए। बाकी फिल्म देखने के बाद तो मैं फिर आपसे बात करूंगा ही। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद।